तो वहीं दिल्ली के सीएम arvind kejriwal ED के सामने आज भी पेश नहीं होंगे। ED ने उन्हें तीसरी बार समन पेश कर बुलाया था, लेकिन aam aadmi party की तरफ से एजेंसी की ओर से जारी किए गए समन पर सवाल उठाए हैं कि लोकसभा चुनाव से पहले नोटिस क्यों जारी हुआ। aam aadmi party ने आरोप लगाया है कि लोकसभा चुनावों से पहले विपक्षी नेताओं को गिरफ्तार करने की कोशिश हो रही है। तो आपको बता दें कि तीसरी दफा था जब प्रवर्तन निदेशालय ने इस मामले में उन्हें नोटिस जारी किया था, समन जारी किया था। लेकिन इससे पहले भी खुद arvind kejriwal और aam aadmi party ED की इस कार्रवाई को, ED की समन कार्रवाई को लेकर सवाल उठाते रहे हैं और एक बार फिर वही हुआ है। इसका अर्थ यह है कि दरअसल arvind kejriwal प्रवर्तन निदेशालय के सामने पेश नहीं होंगे। ED का समन था, लेकिन इसे सवाल उठाते हुए कहा गया कि चुनावों से पूर्व इस तरह की कार्रवाई को अमल में लाया जा रहा है और ऐसे में परेशान करने की कोशिश है, गिरफ्तार करने का प्रयास है।